Hello friends, welcome to ixamBee. ixamBee पर आपका स्वागत है। मैं हूं रवि और आज हम अपनी इस वीडियो में जो इन्फोर्समेंट ऑफिसर का 2 जुलाई को फर्स्ट शिफ्ट में पेपर हुआ था उसका सेट बी को हम ब्रीफ में सारे आंसर्स को लगातार डिस्कस कर, करेंगे। मतलब छोटे से वीडियो में पूरे आंसर्स बता दिए जाएंगे। ये जो आंसर्स होंगे इसमें एक दो क्वेश्चंस ही ऐसे हो सकते हैं जिसमें डाउट हो सकता है, अदरवाइज सारे क्वेश्चंस को काफ़ी बार चेक कर लिया गया है और ऑलमोस्ट सारे में जितने भी हैं वो लगभग एरर फ्री हैं। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो को हम। तो जैसा कि पहले इंग्लिश के 20 क्वेश्चंस थे, उसमें एक पैसेज आया था जिसपे 5 क्वेश्चंस करने थे। सीधे हम क्वेश्चंस पर आते हैं। तो पहला यहाँ पर क्या हो जाएगा हमारा ऑप्शन, अगर क्वेश्चन 1 की बात करते हैं तो इसमें की जो की पोजीशन है वो एजुकेशन है। आप पूरा पैसेज पढ़ोगे तो आप बार बार देखोगे एजुकेशन को ही रिपीट किया गया है। सेकंड अगर हम बात करते हैं कि यहाँ पर क्या हो जाएगा, तो यहाँ पर ऑप्शन 2 हो जाएगा, मतलब ऑप्शन ए हो जाएगा, 2 का ऑप्शन ए हो जाएगा। थर्ड क्वेश्चन में अगर हम बात करते हैं तो ये क्या है, यहाँ पर भी 3 का ए है। ठीक है, फोर्थ की अगर हम बात करते हैं तो इसमें आंसर हो जाएगा हमारा जो नेचुरल जो ये रिसोर्सेज हैं ये बहुत तेज़ी से क्या हो गए हैं, डिप्लीट वगैरह हो गए हैं, तो यहाँ पर बात होगी, तो ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद देयर इज एन इंक्रीज, यहाँ पर पूछा गया क्वेश्चन नंबर 5 में कि सिटीजनशिप ये जो है इसका क्या आ, इसका क्या कारण है, तो यहाँ पर हो जाएगा हमारा 5 का बी। ठीक है, 6 में यहाँ पर फिलर्स आए थे, फिलर्स में आपको बेसिकली भरना था, तो फिलर्स में देखिए 6 में पहले में क्या आएगा, तो यहाँ पर हैव बीन आ जाएगा। ठीक है, उसके बाद 7 की अगर बात करें तो यहाँ मे बी डाउटेड होगा। ठीक है, 7 का डी हो जाएगा। 8 की अगर बात करें, ये क्वेश्चन इजी था, अ बर्ड इन हैंड। और 9 की अगर बात करें तो human history is ample proof that human ambition knows no limit, मतलब कोई लिमिट नहीं जानता है ना। 10 नंबर का अगर हम यहाँ बात करते हैं तो यहाँ पर बी फ्यूज्ड, ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। ठीक है, 11 पे आते हैं, स्पॉटिंग एरर के ये क्वेश्चन है, एबीसीडी करके दे रखा गया है, तो इसमें किस पार्ट में गलतियां है। तो पहले का अगर हम 11 का देखते हैं तो यहाँ कंपैरिजन की बात हो रही है तो 2 नहीं आएगा। ठीक है, तो ऑप्शन सी यहाँ पर हमारा सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर कॉम्प्लेक्स ना होकर कॉम्प्लेक्सिटी होगा। ठीक है, तो ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। 13 में अगर हम बात करें तो सरकम नेविगेटेड के साथ अराउंड नहीं आएगा, तो ऑप्शन सी हमारा यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। यहाँ ऑप्शन फोर्टी, क्वेश्चन 14 में यहाँ पर कंपैरिजन की बात हो रही है, जबकि यहाँ पर फिर द स्मार्ट है सुपरलेटिव डिग्री का फॉर्म है, तो ये भी नहीं होगा, ऑप्शन ए हो जाएगा। 15 की अगर हम बात करते हैं तो 15 हमारा क्या हो जाएगा, यहाँ पर ही ask me if I would be, तो ऑप्शन ए यहाँ पर गलत है। ठीक है, वेदर हो सकता था इसकी जगह पर, लेकिन अभी ये गलत है, तो 15 का ए हो जाएगा। 16 के यहाँ पर रीअरेंजमेंट के क्वेश्चन थे, तो 16 नंबर की अगर हम बात करते हैं तो ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट है। 17 की अगर हम बात करेंगे तो 17 में हमारा ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद हम 19 की अगर बात करते हैं तो 19 में हमारा ऑप्शन सॉरी 17 के बाद 18 की अगर हम बात करते हैं तो ऑप्शन हमारा यहाँ पर क्यू एस आर पी बनेगा, सी। फिर 19 की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर ऑप्शन क्या हो जाएगा, पी क्यू एस आर। ठीक है, ये सारे क्वेश्चन इंग्लिश के जो है शताक्षी मैम डिटेल में डिस्कस करेंगे आगे। यहाँ पर मैं एक वीडियो में जल्दी से सारे आंसर बता दे रहा हूँ ताकि आप अपनी जो कट ऑफ है या जो भी चीज़ है उसको अच्छे से आगे जोड़ सकें, यार एनालिसिस वगैरह कर सके, ठीक है। ट्वेंटी का यहाँ पर ऑप्शन बी हो जाएगा, आर क्यू पी एस। अब 21 अकाउंट्स के लगातार पाँच क्वेश्चन है। अगर पहले को आप बात करते हो 21 में रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, ये सारे जो क्वेश्चन थे अकाउंट्स के, ये लगभग टेलीग्राम ग्रुप जो हमारा है उस पर हम लोगों ने बार बार ऐसे क्वेश्चन डाले हुए हैं जहाँ पर आप इजीली ये सारे क्वेश्चन किए होते तो ये गलत नहीं होते। 22 का हमारा हो जाएगा बी। 23 में अगर आप बात करते हैं तो जो रेक्टिफिकेशन है या फिर उस पर कौन कौन से प्रिंसिपल वगैरह होते हैं एरर्स के, तो वो सारे अपने अच्छे से कवर किए थे ईशान सर ने। यहाँ पर 23 का सी हो जाएगा, एरर ऑफ प्रिंसिपल। 24 की अगर हम बात करते हैं तो 24 का हमारा आंसर हो जाएगा D, convention of full disclosure, ठीक है। आउटस्टैंडिंग रेंट किस में जाता है, तो भाई रिप्रेजेंटेटिव पर्सनल अकाउंट में जाता है, ऑप्शन बी हो जाएगा 25 का। ये क्वेश्चन थोड़ा सा हार्ड था, अगर आप इसको अटेम्प्ट नहीं किए हैं तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है। S T M L source code में ये मतलब क्या बनेगा 26 में, तो 26 का हमारा बी सही हो जाएगा, ठीक है। 27 पे आते हैं तो ये आपको एक हाइपर लिंक क्रिएट करना है तो मेल टू करोगे, ठीक है। उसके बाद स्पूल का, स्पूल का फुल फॉर्म क्या बनेगा, तो साइमल्टेनियस पेरिफेरल ऑपरेशन ऑनलाइन, ठीक है। उसके बाद कम्यूटेटिव लॉ कौन सा नहीं है, तो A minus B, B minus A नहीं है, ठीक है। ओ एस आई लेयर से जो ये जो कम्युनिकेशन होता है कंप्यूटर कंप्यूटर से और नेटवर्क के बीच में, तो ये कौन इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है, तो ट्रांसपोर्ट लेयर यहाँ पर आंसर हो जाएगा। उसके बाद साइंस का क्वेश्चन है, बेसिक क्वेश्चन था, अगर आपने मतलब कर रखा हो, it is located in the ribosome two, तो ऐसे ही कट जाएगा, ठीक है। फोर का अगर बात करते हैं तो ये ठीक लग रहा है। थ्री की बात करते हैं, it is composed of ribonucleic acid, तो ऐसा है क्या, तो इसका वन एंड फोर यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि वन तो करेक्ट ही है, ठीक है, और ये अपनी कॉपी खुद बना लेता है, ठीक है। तो थर्टी वन का क्या हो जाएगा हमारा, ए, ऑप्शन ए हो जाएगा। उसके बाद थर्टी, सॉरी, थर्टी टू की अगर हम बात करते हैं तो एपीफाइटिक रूट है यहाँ पर आंसर। अगर आपने एनसीईआरटी अच्छे से कवर किए तो वहाँ पर ये आपको मिल जाएगा। थर्टी थ्री की हम बात करते हैं तो देखिए ये तो काफ़ी एक्सट्रीम सा है कि सारे के सारे कंपाउंड जो हाइड्रोजन के होंगे एसिडिक होंगे, ऐसा थोड़ी ना होता है, तो ये ऑप्शन बी हो जाएगा थर्टी थ्री का। थर्टी फोर में अगर हम बात करते हैं तो सबसे जो ऐसा जिसका हाईएस्ट, हाईएस्ट बॉइलिंग पॉइंट होता है तो वो लिथियम है, ठीक है, बैटरी वगैरह में यूज़ किया जाता है। देखिए कोई भी यहाँ पर तो बहुत बेसिक सा लॉ लगना था, तो अगर आप वो लगा देते तो दो ऑप्शन तीन ऑप्शन तो ऐसे ही कट जाते भाई। किसी का भी इतनी बड़ी चीज से अगर इसको तोड़ मरोड़ के दूसरी कोई चीज बनाई जाए, ठीक है, तो उसका वॉल्यूम जो होगा वो कभी भी क्या होगा, घटेगा थोड़ी ना, वॉल्यूम जो रहेगा वही रहेगा भाई, वॉल्यूम थोड़ी ना घट बीट जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर इसका आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, ठीक है।
थर्टी सिक्स के, थर्टी सिक्स की अगर हम बात करेंगे, थर्टी सिक्स ये पॉलिटी का क्वेश्चन है, यहाँ पर आपको सीधे सीधे देखिए पहला वाला स्टेटमेंट तो करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, सेकंड स्टेटमेंट यहाँ पर इनकरेक्ट है, थर्ड स्टेटमेंट भी यहाँ पर इनकरेक्ट हो जाएगा यहाँ पर। उसके बाद फोर्थ स्टेटमेंट ये बिल्कुल सही है, तो थर्टी सिक्स का ए करेक्ट हो जाएगा। थर्टी सेवन में अगर हम बात करते हैं तो इसका वन एंड टू ओनली हो जाएगा, ठीक है। थर्टी सेवन, सॉरी थर्टी सेवन में अगर बात करेंगे the body has failed to, thirty seven का यहाँ पर डी हो जाएगा, ठीक है। थर्टी एट में अगर हम बात करते हैं कि जो ये स्कीम है एमपी लेड स्कीम नाइनटीन नाइनटीज से चल रही है, नाइनटीज नाइनटीन नाइनटीज से ये स्कीम चल रही है, ठीक है, पंचायती राज से स्टार्ट होकर मोस्पी के अंडर तक ये आ चुकी है। तो अभी पहला अगर स्टेटमेंट आप मतलब सेकंड स्टेटमेंट अगर आप जानते हो कि ये फंड नॉन लैप्सेबल नहीं हो, मतलब ये नॉन लैप्सेबल होता है, ठीक है, मतलब ये नॉन लैप्सेबल होता है, तो सेकंड जहां जहां आप वो तो सही करोगे तो फर्स्ट एंड फोर्थ तो ऑटोमेटिकली यहाँ से कट जाएंगे, ठीक है, थर्टी एट का। उसके बाद अगर आप बात करो फोर्थ की, ठीक है, तो ये जो बात दी गई है ये एक्चुअली में जो नॉमिनेट मेंबर होते हैं, ठीक है, नॉमिनेट मेंबर होते हैं ये उनके लिए है कि वो कंट्री के किसी भी एरिया में डेवलपमेंट के लिए प्रपोजल रख सकते हैं, ठीक है। तो अगर आप ये स्टेटमेंट समझते कि ये गलत है, ठीक है, जबकि राज्यसभा का जो एमपी होगा वो अपने स्टेट में ही डेवलपमेंट से रिलेटेड जो भी काम होंगे वो करा सकता है, जो नॉमिनेट मेंबर होगा वो पूरे विद इन कंट्री करा सकता है। तो फोर्थ स्टेटमेंट अगर आप एलिमिनेट कर ले जाते तो आपका आंसर सीधे आपको पता चल जाता, ठीक है। That is why I said कि ये वाला क्वेश्चन बेसिकली इजी था, बच्चे कल वीडियो में ऑफेंड से हो गए तो पता नहीं क्या रीजन है, ठीक है, मैंने सबके लिए नहीं बोला था, बेसिकली जो पार्ट हार्ड था उसको हार्ड ही बोला गया यार। अभी यहाँ पर एमपीआई जो है मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स जो है इसमें क्या क्या लिया जाता है, तो थर्टी नाइन में ये सारी चीजें ली जाती हैं, ठीक है। थर्टीन टोटल इंडिकेटर्स लिए जाते हैं, तीन, अ, तीन इंडिकेटर के अंदर थर्टीन सब इंडिकेटर्स होते हैं, ऐसे करके। नाइनटीन नाइंटीज़ में दिनेश गोस्वामी कमेटी बनाई गई थी इलेक्शन रिफॉर्म से, हम लोग केवल इतना पढ़ते हैं और आगे चल देते हैं। यहाँ पर थोड़ा डिटेल में क्वेश्चन आ गया, that is आप बोल सकते हो कि हार्ड है। फोर्टी का यहाँ पर वैसे आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन, ठीक है, फोर्टी का यहाँ पर हमारा आंसर बन जाएगा बी। फोर्टी वन में ये कंप्यूटर का अगेन आ चुका है क्वेश्चन, फोर्टी वन का एम आई एम ई हो जाएगा, उसका लेटेक्स इसका भी फोर्टी टू का भी डी हो जाएगा। डेसिमल इक्विवेलेंट देखिए इसमें क्या होता है कि अगर जैसे डेसिमल है यहाँ से तो यहाँ पर कोई डिजिट लिखी है, ठीक है, मान लो यहाँ पर ऐसे करके डिजिट लिखी गई, यहाँ पर ऐसे करके डिजिट लिखी गई, तो यहाँ पर जब हम स्टार्ट करते हैं तो यहाँ क्या करते हैं, टू की, टू क्या करते हैं, टू की पावर जीरोज लेते हैं ना, फिर यहाँ पर लेते हैं टू की पावर वन, फिर यहाँ पर लेते हैं टू की पावर टू और यहाँ पर लेते हैं टू की पावर थ्री। जब डेसिमल के हम पीछे साइड जाते हैं तो यहाँ पर हम टू की पावर माइनस वन, सॉरी टू की पावर जीरो, फिर टू, सॉरी टू की पावर माइनस वन, टू की पावर माइनस टू, टू की पावर माइनस थ्री, ऐसे करके जाते हैं, ठीक है। तो इसका बेसिकली आप सॉल्व करोगे तो आंसर हो जाएगा डी। अश्विनी सर बाकी डिटेल में इस कंप्यूटर के सारे क्वेश्चंस करवाएंगे, ठीक है।
44 का अगर हम बात करें तो यहाँ पर जो 44 का बी है, रियल टाइम रिफ्रेशिंग, रिफ्रेश जो रेफरेंसिंग है, ऐसे कोई भी टर्म नहीं होती है, ठीक है। 44 का हमारा बी हो जाएगा। 45 में अगर बात करते हैं तो 45 में हमारा आंसर हो जाएगा सी, ठीक है। फोर्टी, फोर्टी सिक्स में आते हैं, ये फिजिक्स का क्वेश्चन है, अमित सर ने अच्छे से डिस्कस किया है, ठीक है, फिजिक्स का क्वेश्चन है ये, अमित सर ने अच्छे से डिस्कस भी किया हुआ है। यहाँ पर ऑप्शन सी जो होगा वो करेक्ट आंसर हो जाएगा 200 वॉट। उसके बाद ये भी फिजिक्स का है और देख सकते हैं दोनों लगभग एक ही चैप्टर से लिए गए हैं, तो इसका हो जाएगा फोर्टी फोर्टी सेवन का ए। क्रिस्टल्स केमिस्ट्री का क्वेश्चन है, क्रिस्टल ऑफ कॉपर सल्फेट को जब आप क्या करते हो, हीट करते हो तो क्या होता है, तो व्हाइट कलर सॉल्ट आता है, ठीक है। ये बेसिक एनसीईआरटी मतलब हर जगह पे एसएससी वगैरह में भी पूछा जा चुका है। टार्टरिक एसिड किसमें होगा, तो टर्मरिक में होगा, ठीक है। Which one of the following is an example of chemical change. Chemical change, अब ये भी मतलब ये आप इसको क्या बोलोगे, ये हार्ड बोलोगे इसको, इससे पहले वाला क्वेश्चन भी क्या बोलोगे उसको, ऐसा थोड़ी ना है, मतलब ठीक है। तो यहाँ पर फिजिकल चेंज, केमिकल चेंज का कौन सा एग्जाम्पल है, तो burning of magnesium in air है ना, जलने के बाद वो तो फिर खत्म। उसके बाद 51 का अगर बात करते हैं कि इसमें से कौन जो है कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी नहीं है, तो ये सारी है भाई, ये तो 38 में ही है, है ना। फिर ये भाई साहब 38 ए में आ जाएगा, उसके बाद ये 38 बी में आ जाएगा, ऐसे करके है ना। तो यहाँ पर एनएचआरसी जो है ये 1990s में ये भी बनी थी 1993 में, और इसको कोई भी ऐसा कॉन्स्टिट्यूशनल बैकअप नहीं है, ठीक है। उसके अलावा ये जो क्वेश्चन है इंडिया पंचामृत जो व्यू है क्लाइमेट चेंज, अब देखिए जीएस और जो एनवायरनमेंट है उसका डायरेक्टली सिलेबस में कोई जिक्र नहीं है, बट वहां पर करंट डेवलपमेंट ऐसे करके लिखा हुआ है ना, डेवलपमेंटल इश्यूज, तो वहां पर तो ये सारी चीजें आ जाती हैं, और ये दोनों स्टेटमेंट 52 का सी करेक्ट है, ठीक है। 53 की अगर आप बात करते हो तो 53 में जो है पहला तो बिल्कुल ठीक है, जबकि चौथा गलत हो जाएगा, यहाँ गवर्नर नहीं होता है, ठीक है, प्रेसिडेंट होते हैं, तो 4 जहां पर वो हटा दो, पहला जहां नहीं है उसको भी हटा दो, बचा 1 एंड 2। तो इसमें ऐसा कोई बात नहीं बोला गया कि रीजनल साइज ऑफ एरिया वगैरह होना चाहिए, 1 एंड 3 इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। 54 ये अगेन टफ क्वेश्चन था, अगर नहीं याद है तो इसको तो छूना भी नहीं था, बहरहाल इसका जो आंसर हो जाएगा 54 का बी हो जाएगा। अब 55 ये भी थोड़ा सा जो क्वेश्चन है करंट अफेयर में अगर बहुत ज़्यादा आप पढ़ा हुआ था तो आप कर सकते थे, ठीक है, इसका सी आंसर हो जाएगा। 57, 56 की अगर हम बात करें कि यहाँ पर जो है हमारा आंसर क्या होना चाहिए, तो 56 में 1 2, यहाँ पर देखिए ना ओल्ड एज बेनिफिट स्कीम ऐसी कोई बात नहीं है, तो 4 जहाँ जाए उसको हटा दीजिए और सी आंसर इसका करेक्ट हो जाएगा। बात करते हैं कि अगर कोई अगर एडोलसेंट है उससे रिलेटेड कोई मैटर वगैरह होता है तो फाइनल बात किसकी मानी जाएगी, तो, तो प्रिस्क्राइब्ड मेडिकल अथॉरिटी उसी की बात मानी जाएगी, ठीक है। और फैक्ट्रीज एक्ट 58 में अगर कोई जो एक कमेटी बनाई जाती है साइट अप्रेजल कमेटी, तो उसको कौन चेयरमैन होगा, तो chief inspector of the state in the is the chairman, ठीक है, तो डी आंसर हो जाएगा। 58 में अगर हम बात करें, ठीक है, 58 में अगर बात करते हैं तो इसका ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, ठीक।
59 पे आते हैं। ये क्वेश्चन मतलब आप पढ़ लो, कोई भी एक्ट वगैरह पढ़ लो, इस टाइप का क्वेश्चन नहीं मिलेगा। बहुत मतलब इसको बोला जाएगा कि इट इज़ एक्सट्रीम हार्ड, इसको अगर आपने नहीं किया है तो कोई दिक्कत नहीं है। वैसे इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है, इसका आंसर हमारा 60 में आ जाना चाहिए कि not at all permissible, can be permitted by the forum if the other party does not object और गिव्स कंसेंट, ठीक है, सी। उसका 61 में बात करते हैं तो 61 में जो बी है, 61 का जो बी है, sorry, the governor general council was authorised to appoint successor to Bombay and Madras. 61 में डी हो जाएगा करेक्ट, मतलब नो, इसमें नॉट करेक्ट पूछा है ना, ये कीवर्ड भी याद रखना है, ठीक है। तो ये वाला ऐसी कोई बात इसमें नहीं लिखी थी 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट में। जो संतोष सर है उन्होंने क्लास में भी जो एक्ट हैं, डेवलपमेंटल एक्ट थे वो सारे पढ़ाए थे, उसमें ये सारी चीज़ों का जिक्र भी किया था। अभी 63 की अगर हम बात करें तो 63 का हमारा आंसर क्या होगा, 63 का हमारा ये करेक्ट में करेक्ट आंसर मार्क है यहाँ पर, ठीक है, 1 हो जाएगा। अगर इसमें आपको सिर्फ मतलब अगर आप ये देखो कि कलकत्ता सेशन यहाँ पर जो है ये वाला सेशन इंपॉर्टेंट था ना, इसमें पहली बार जनगण मन जो हमारा नेशनल एंथम है उसको गाया गया था। तो अगर आपको ये पता है इसकी जो प्रेसिडेंसी पर वो किसने की थी, तो बिशन नारायण दास जो थे उन्होंने किया हुआ था, ठीक है। लाहौर सेशन जो था ये किससे एसोसिएटेड है, तो ये मदन मोहन मालवीय से। तो अगर ये दो भी आपने कंफर्म कर रखे होते तो 1 और 3 देखो केवल ऑप्शन फर्स्ट में यहाँ से ये आंसर बन जाता। अगेन ये वाला क्वेश्चन आपको इजीली नहीं मिलेगा, तो ये अगर आपने नहीं किया दैट इज ओके। वैसे इसका 64 का बी एस मुंजे हो जाएगा, Bhosle military school at Nashik B S Moonje ने बनाया था। 64 में बात करते हैं तो founding of Banaras Hindu University 1916 हो जाएगा, ठीक है। कांग्रेस नेशनलिस्ट पार्टी 1936 हो जाएगा। Founding of English newspaper the Leader ये नाइन जीरो नाइनटीन जीरो नाइन हो जाएगा, और ये 1901 के आसपास बनी थी, ठीक है, 1 एंड 2 के आसपास बनी थी। तो यहाँ से अगर आप देखोगे तो four, four three one and two, तो ऑप्शन 65 का हमारा क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। अब सिक्सटी, सिक्सटी फाइव दो बार ये पेस्ट हो गया है, ठीक है, दोनों में बी हो जाएगा। खैर आगे आते हैं भाई, 68 नंबर जो हमारा क्वेश्चन है वो उसमें क्या आएगा, तो 68 में आप देखोगे तो इसमें मैचिंग होनी चाहिए हमारी ए का रिकवरी ऑफिसर ये होता है कि इसमें एम्प्लॉयज ईपीएफ, तो ए का थ्री, ए का फोर हो जाएगा, ठीक है। तो ए का अगर 4 है तो ये आपको कहाँ मिल रहा है, ए का 4 2 में मिल रहा है, ठीक है। उसके बाद कंपलसरी इंश्योरेंस जो है, कंपलसरी इंश्योरेंस हमारा मिल रहा है पेमेंट ऑफ ग्रेचुटी है, ठीक है, बी का 3। तो यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा करेक्ट 68 का ए हो जाएगा। अब 69 की अगर बात करो तो यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर 69 में 12 हो जाएगा, ठीक है, ये बच्चे का गलत हो गया।
सिक्स सेवेंटी में हमारा सेवन डेज करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। सेवेंटी वन में अगर बात करते हैं हम कि इसमें कितने मेंबर्स होने चाहिए, ठीक है, सोशल सिक्योरिटी बोर्ड में unorganised worker social security act two thousand act eight के अंडर, तो थर्टी फोर मेंबर होने चाहिए, करेक्ट मार्क है। उसके बाद ये जो एक्ट था बेसिकली इसमें किसकी बात नहीं है, तो एम्प्लॉयज पेंशन स्कीम, इसकी बात यहाँ पर नहीं की गई है। उसके बाद epfo का जो एक्ट है उसमें बोला गया है कि आप अपील कहाँ पर करोगे, तो वो employees provident fund appellate tribunal में जाकर होगी, ठीक। सेवेंटी फाइव में बात करते हैं, अब इस, इसमें क्या हो, बच्चों ने बहुत जल्दी देखा होगा मैटरनिटी बेनिफिट एक्ट और ट्वेंटी सिक्स लगाकर बढ़ गए होंगे, जो कि गलत हो जाएगा। यहाँ पर बात की गई है अगर थर्ड चाइल्ड होता है तब कितनी मिलेगी, तो ये क्वेश्चन बार बार टेलीग्राम पे पोस्ट भी किया गया था, ट्वेल्व वीक्स होगा, ठीक है। सेवेंटी फाइव में देखते हैं भाई, epfo एक्ट के बारे में लिखा हुआ है कि इसमें से कौन सा स्टेटमेंट जो है वो गलत है, मतलब सही नहीं है। तो पहला तो बिल्कुल ठीक है, इट मेक्स प्रोविजन एम्प्लॉयज, देखो ये तो है ही है, फोर्थ भी है, तो ये जो थर्ड है ना ये यहाँ पर इनकरेक्ट है। सिक्स सेवेंटी फाइव का हमारा सी हो जाएगा। सेवेंटी सिक्स में आते हैं, सेवेंटी सिक्स में हमारा आंसर हो जाएगा अगर किलोमीटर, देखो यहाँ पर पहली बात तो है, जैसे ये क्वेश्चन अगर हम सॉल्व करते हैं तो हंड्रेड किलोमीटर लिखा है, पहले इसको मीटर में कर लो, ठीक है, तो कितना हो जाएगा भाई, वन लाख मीटर हो जाएगा ना। और उसके बाद कुछ नहीं करना था, वन एट्टी और थ्री फिफ्टी का हमें क्या निकालना था, एलसीएम निकालना था, जो कि शायद से ऐसे कुछ आएगा, फिर इससे डिवाइड कर दो, ठीक है, डिवाइड करके आपको आंसर मिल जाएगा कितना, सिक्सटीन, ठीक है, तो ये आंसर हो जाएगा। उसका सेवेंटी सेवन ये इजी क्वेश्चन है, डेटा का है, इसमें दोनों अगर साथ मिलाकर आप करोगे तो आंसर आप दे सकते हो, ठीक है। सेवेंटी एट में ये सॉल्व करने पर इसका आंसर क्या आ जाएगा, adjacent to the D. Seventy nine में अगर हम बात करते हैं तो ये इजी क्वेश्चन था मैथ्स का, ठीक है, रीजनिंग का भी क्वेश्चन अभी तक इजी है दोनों। उसके बाद एट्टी वन का आप यहाँ पर जब इसको करोगे, ठीक है, एट्टी वन का आंसर क्या होना चाहिए, तो एट्टी वन का वन हंड्रेड एट, ठीक है, ए ऑप्शन हो जाएगा। एट्टी टू में अगर हम बात करते हैं तो एट्टी टू में हमारा आंसर क्या हो जाएगा, सी, ठीक है। एट्टी थ्री में a person buys ten pencil, अब जब इसको आप सॉल्व करोगे तो ये इजी था, इक्वेशंस बनाकर आप कर सकते हो बेसिक मैथ से, तो आपको आंसर मिल जाएगा। एट्टी थ्री में हमारा आंसर क्या हो जाएगा, सिक्सटीन, ठीक है। उसके बाद एट्टी फोर में अगर आप देखते हो कि सौ बच्चे हैं और ये, ये वेन डायग्राम बनाकर आप कर सकते हो, ठीक है, एट्टी फोर में आप वेन डायग्राम वगैरह बना के कर लोगे तो यहाँ पर बीस ट्वेंटी आंसर आ जाएगा। अभी ये एटी फाइव नंबर का क्वेश्चन है, इसमें ये तो मतलब इसमें डायरेक्शन नहीं दे रखी है तो थोड़ा परेशानी हो सकती है, लेकिन ये इजी क्वेश्चन था। एटी फाइव का आप जब करोगे तो आंसर मिल जाएगा, ये आसानी से हो जाएगा। आईसीडीएस स्कीम किस एज ग्रुप के लिए होती है, तो zero to zero to six years के बच्चों के लिए होती है। एटी सेवन को आप जब करोगे ट्रक फार्मिंग, तो यहाँ पर एटी सेवन में दोनों ही क्वेश्चन, दोनों ही ऑप्शन क्या है, जनरल ऑप्शन है और बिल्कुल सही है, ये basic NCERT human geography class eleventh का है, ठीक है। यहाँ पर एटी एट में अगर आप करोगे, यहाँ पर भी करेक्ट पूछा गया और ये दोनों करेक्ट हैं, ठीक है।
89 में हम बात करते हैं एनएसडीसी, इसको लेकर ना बहुत वो हो सकता है कि भाई क्वेश्चन तो ऐसा लगेगा कि लेबर मिनिस्ट्री में होनी चाहिए, तो आप ये सोच के ये तो पहला तो गलत कर दोगे कि चलो ये तो गलत है, दूसरे वाले का समझ में नहीं आएगा, ठीक है ना। तो ये लेबर मिनिस्ट्री में है ना ये इसमें है, ये है मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस में, ठीक है, ये मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस में है, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस में है। और यहाँ पर 89 में हमारा ऑप्शन क्या है, दोनों का दोनों इनकरेक्ट है, ठीक है। 90 में बात करते हैं, ये स्कीम हाल फिलहाल में न्यूज़ में थी और इसमें अभी हमारा आंसर क्या हो जाएगा, सी। पेयर काफ़ी चल रहे हैं। 91 में देखते हैं कि 91 में क्या दे रखा गया है कि इन्फ्लेशन टारगेट जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट डिटरमाइन करती है, ऐसे करके है। तो इसमें जो आप स्टेटमेंट 2 देखोगे ना कि at present the monetary policy framework in India is operated by, तो मॉनेटरी पॉलिसी सेंट्रल गवर्नमेंट तो करती नहीं है, तो स्टेटमेंट 2 अगर इनकरेक्ट है तो वो सिर्फ एक ही ऑप्शन में आपको मिलेगा, ठीक है। स्टेटमेंट 1 यहाँ पर करेक्ट और स्टेटमेंट 2 क्या हो जाए, इनकरेक्ट हो जाए, तो ये आपको यहाँ पर मिलेगा। इजी तरह से आप मतलब कर सकते हो, ठीक। 92 इसके नीचे है, अभी 93 हम कर लेते हैं पहले। A very strong US dollar squeeze करता है, स्क्वीज करता है ग्लोबल क्रेडिट को, ये ये दे रखा गया और इसके बाद बोला गया है कि इसके पीछे क्या रीजनिंग है, ठीक है। तो 93 में क्या हो जाएगा हमारा, बोथ ए एंड टू, और ये एक दूसरे को क्या करते हैं भाई, एक्सप्लेन भी करते हैं। अब उसके बाद 92 में हम बात करते हैं, 92 और 94 का। आरटीजीएस और नेफ्ट, अभी इसमें जल्दबाजी में लोग एनपीसीआई लगा के चले जाएंगे, पर दोनों के दोनों आरबीआई ऑपरेट करता है, ठीक है, मैनेज करता है। तो यहाँ पर एनपीसीआई लिखा हुआ है, स्टेटमेंट फर्स्ट इनकरेक्ट हो जाएगा, और जैसे ही स्टेटमेंट फर्स्ट इनकरेक्ट तो ऑप्शन डी ऑटोमेटिकली यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अब ये आप पहला स्टेटमेंट देखो कितना एक्सट्रीम है, 100% किसी की पैकेजिंग के लिए गवर्नमेंट ऐसा लागू कर देगी नियम, इतना जल्दी पॉसिबल नहीं। तो फर्स्ट स्टेटमेंट अगर गलत है तो ऐसा ऑप्शन आपको ऑप्शन डी में मिलेगा, ठीक है। अब बात करते हैं 95 की। ये हाल फिलहाल में न्यूज़ में था कि ये 25 बिलियन डॉलर दिया गया है 5 साल के लिए इंडिया इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएशन, ठीक है, गति शक्ति के लिए। तो एशियन डेवलपमेंट बैंक था उसका। लार्ज लैंग्वेज मॉडल, ये बात करें तो यहाँ पर ऑप्शन डी हो जाएगा 96 का। अब 97 में ये थोड़ा सा, इसको भी अगर आप बोले तो ये हार्ड सा क्वेश्चन है, इसको आप अगर आप नहीं अटेम्प्ट किए हो तो it is okay, यहाँ पर ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। 97 quantified domestic minimum top up tax, ये रिलेट करता है ओईसीडी, अगर आपने ऑर्गेनाइजेशन सुनी हो जो कि बेसिकली वर्क करती है, ठीक है, तो वहाँ पर एंटी बेस इरोजन के लिए ये जो है, है तो ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद प्रोवेस डीएक्स करके ये जो है ये बेसिकली क्या है, तो इसका आंसर देखो, ये super computer, special purpose super computer ऐसे करके नहीं है, फाइनेंशियल डेटा वगैरह नहीं देता है, ठीक है। तो 99 में आप क्या करोगे, are database in which collection and, तो 99 का डी हो जाएगा, ठीक।
एनईसी प्राइम क्या है? A high standard corporate governance governance initiative है, ठीक है। तो ये ऑप्शन ए हो जाएगा हंड्रेड का। वन हंड्रेड वन का क्या आंसर होगा? वन हंड्रेड वन का यहाँ पर देखेंगे तो ये रायना इसका आंसर करेक्ट हो जाएगा। 1881 का जो ये एक्ट था ये किससे डील करता है? तो चाइल्ड लेबर से डील करता है। एटीन, वन हंड्रेड थ्री के क्वेश्चन को ये देखिए, अब ये मतलब क्या है, तो यहाँ पर सिंगापुर हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद इस क्वेश्चन को भी जल्दबाजी में अगर आप ऊपर पढ़ के चल दोगे कि कोई कमेटी फॉर्म की गई थी ऐसा ऐसा करने के लिए, तो आप लगा दोगे हरकोट बटलर और आगे, लेकिन यहाँ पूछा है उस कमेटी में मेंबर कौन नहीं था, तो एजे विल्सन उस कमेटी में मेंबर नहीं थे, बाकी सारे उसमें मेंबर थे, ठीक है। उसके बाद कॉर्नवालिस सिस्टम, ठीक है, तो ये अगर आप 105 पे आते हो, 105 का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। यहाँ पर ऐसा दरोगा सिस्टम इंट्रोड्यूस किया गया था 1812 में, ऐसा कुछ नहीं था, ठीक है। 106, तो ये जो एम्प्लॉयज स्टैंडिंग ऑर्डर एक्ट 1946 है, ये कहाँ पर अप्लीकेबल नहीं है? तो ये गुजरात में है, ठीक है, अप्लीकेबल नहीं है। आउट वर्कर यहाँ पर से किसमें डेफिनेशन दी गई है? तो द कॉन्ट्रैक्ट लेबर एक्ट में इसकी डेफिनेशन वगैरह प्रोवाइड की गई है, ठीक है। अभी 108 में हम देखते हैं, इसमें क्या होगा कि मतलब nature of work shall not be taken into account while the appropriate government consider prohibiting employment of contract labour. तो यहाँ पर वर्क अगर इंटरमिटेंट नेचर का है तो उसको कंसीडर नहीं किया जाएगा, ऑप्शन डी हो जाएगा 108 का। 109 पर चलते हैं, ये इजी क्वेश्चन है। यहाँ पर आप देख सकते हो कि अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट चेयरमैन नहीं उसको करता है, बल्कि जो रोटेशन बेसिस पे चेयरमैन हर साल बदलते रहते हैं, एक बार एम्प्लॉयर साइड से एक बार एम्प्लॉय साइड से, ठीक है। फैक्ट्रीज एक्ट, अब ये 110 नंबर का जो क्वेश्चन है इसको आप थोड़ा सा हार्ड बोल सकते हो कि इसको ऐसा डायरेक्टली ऐसा कुछ भी नहीं मिलेगा, ठीक है। इसका मुझे भी डाउट है, इसका आंसर या तो भाई जो होगा या तो बी होगा या डी होगा, ठीक है। 111, अब इसमें क्या है, इसमें अगर आपको 11 मतलब 11 डी, क्या डिविजिबल रूल मालूम है तो आप कर सकते हो, ठीक है। बेसिकली इसका आंसर हो जाएगा डी, ठीक है। बहुत से एक कोचिंग वगैरह में बताया गया ऑप्शन है, ये नहीं होगा। आप जब करोगे सॉल्व तो देखो इसमें क्या रूल होता है, जैसे मान लो ये नंबर है, जैसे यहाँ लिखा है, बता देते हैं, एक सेकेंड, 4 5 9 एक्स वाई, ठीक है। तो यहाँ फर्स्ट, थर्ड, फिफ्थ और सेवेंथ, इनको जोड़ो, तो इनको जब आप जोड़ते हो तो आपको क्या मिलेगा, आप जब जोड़ोगे सेवन और सेवन और नाइन कितना होता है सिक्सटीन, सिक्सटीन और फाइव ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन और प्लस एक्स, ठीक। और जो नीचे टू फोर सिक्स है उनको जोड़ लो आपस में, एट फोर ट्वेल्व, ट्वेल्व और nine twenty one, twenty one plus Y. अब इलेवन का जो डिविजिबिलिटी रूल कहता है वो कहता है कि दोनों साइड बराबर होने चाहिए और इनको सब्ट्रैक्ट करने पे जीरो वगैरह आंसर आ जाना चाहिए। अभी ट्वेंटी वन से ट्वेंटी वन तो ऐसे ही चला गया, अब x is equal to Y होना चाहिए। अब देखो इसमें x is equal to Y दो कंडीशन में बन रहा है, एक में इसमें बन रहा है और एक में इसमें बन रहा है। फिलहाल इसमें आंसर इस वजह से होगा, जब आप y और x को टू टू रखोगे तो यहाँ पर क्या बन जाएगा, नाइन टू और टू, और एट का डिविजिबिलिटी रूल कहता है कि लास्ट की तीन डिजिट जो है वो एट से डिवाइड होनी चाहिए। अब इसको करो तो वन टाइम्स कट जाएगा, वन बचेगा और टू ट्वेल्व हो जाएगा, एट वन जा एट और फिर फोर बच रहा, four two forty two, eight five जा फोर्टी, यहाँ पर यहाँ तो रिमाइंडर बच गया, तो टू वाला आंसर नहीं होगा, वन हंड्रेड इलेवन का ऑप्शन डी हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद नीचे इलेवन, वन हंड्रेड ट्वेल्व का जो है इसका करेक्ट मार्क है यहाँ पर, वैसे वन हंड्रेड सिक्सटीन ही आंसर होगा, सॉरी। उसके बाद टू का इसमें यूनिट प्लेस पूछा है, जब आप इसको निकालोगे तो यहाँ पर सी आंसर आ जाएगा इसका भी। 114, ठीक है, 114 को आप सॉल्व करोगे और 114 सॉल्व करने के बाद आपका आंसर आ जाएगा 28। ये मैथ्स के मनोज सर हैं, वो आपको डिटेल में इसका एनालिसिस करके देंगे कि कैसे सॉल्व होगा वगैरह करके डिटेल में, ठीक है। अभी बस आप करेक्ट आंसर को जान लो। 115, ठीक है, ये जो इसका आंसर हो जाएगा 115 का इसका आंसर क्या हो जाएगा, सी। अभी ये फिर से अकाउंट्स का क्वेश्चन है, ए एस टू के बारे में पूछा गया है, तो यहाँ पर इसका ऑप्शन बी करेक्ट मार्क है। यहाँ पर 117 में बात करें, ये थोड़ा सा मतलब मॉडरेट टाइप का क्वेश्चन है, पर अगर आपने दो तीन बार प्रैक्टिस कर रखा है तो ये, ये इजी था। 117 का ऑप्शन डी हो जाएगा, 118 का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, 119 का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा और 120 का ऑडिटिंग का एक क्वेश्चन है और जिसका एक करोड़ या उससे ऊपर का वैल्यू होना चाहिए। तो यहाँ पर हमने सारे क्वेश्चंस को कर लिए हैं, उसके अलावा ये ब्रेकअप है उसका, ठीक है। तो अगर आपने अभी तक मतलब सारे ये आंसर को मैच कर लिए, उसके बाद जो आपका फाइनल रिजल्ट बन रहा है आप एक बार जो है कमेंट में पिन कर सकते हैं, ठीक है। तो यही था अभी, नेक्स्ट वीडियो में हम एपीएफसी को भी डिस्कस करेंगे ऐसे करके। तो वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो पे। Thank you.